नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय नमः। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, सकारात्मक विचारों की पूंजी ही जीवन का सबसे बड़ा खजाना है। लेकिन मित्रों, एक बात याद रखेंगे, सकारात्मक विचार रहे, हमारी बुद्धि सकारात्मक रहे, सत्संग का नियमित श्रवण बहुत जरूरी है। सत्संग और सुमिरण के बिना विचार सकारात्मक नहीं रह सकते साथियों। हमारी बुद्धि सत्संग में रहे, सदग्रंथों का अध्ययन करे, स्वाध्याय करे, और स्वाध्याय और सत्संग से हमारी बुद्धि में सकारात्मक विचारों का जन्म होता है, और सकारात्मक विचार ही हमारे जीवन में प्रसन्नता का मूल कारण। इसलिए हर रोज संत महापुरुषों का सत्संग सुनो और स्वाध्याय करो, सुमरण करो, विचार सकारात्मक रहेंगे। ओम नमो नारायण। मित्रों साथियों, बात करते हैं 1 अक्टूबर 2023 की राशिफल और पंचांग की। राशिफल और पंचांग पे आऊं उससे पहले आज का संदेश। संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। 14 अक्टूबर शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। मित्रों साथियों, आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो छतरपुर मेट्रो स्टेशन से लगभग साढ़े चार किलोमीटर आगे असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि में श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। बात करते हैं आज के पंचांग की। आश्विन मास कृष्ण पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत 2080, आश्विन मास की 15 प्रविष्टि, सक्षम 1945 आश्विन 9, तदनुसार रविवार 1 अक्टूबर 2023। सूर्यकालीन तिथि द्वितीया है। तिथि का जो समाप्ति काल है सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट, अगली तिथि तृतीया होगी। सूर्यकालीन योग व्याघात योग है। योग का जो समाप्ति काल है वो दोपहर एक बजकर चौदह मिनट, अगला योग हर्ष होगा। सूर्यकालीन करण गर करण, करण का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट, अगला करण वणिज होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र अश्विनी नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी केतुदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट, अगला नक्षत्र भरणी, नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव। केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है और चंद्रदेव मेष राशि में। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन कन्या लगन, सूर्यदेव और मंगलदेव कन्या राशि में, चंद्रदेव मेष राशि में, बुधदेव सिंह राशि में। 1 अक्टूबर रात्रि आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर बुधदेव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। बृहस्पतिदेव और राहुदेव मेष राशि में, शुक्रदेव कर्क राशि में।
2 अक्टूबर प्रातः एक बजे शुक्रदेव सिंह राशि में प्रवेश करेंगे, शनिदेव कुंभ राशि में, केतुदेव तुला राशि में। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर मैंने 1 अक्टूबर 2023 का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। अवधि सैंतालीस मिनट है। आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए ये सैंतालीस मिनट बहुत उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करें, और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर बारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट। अमृत का चौगड़िया सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट। शुभ का चौगड़िया दोपहर एक बजकर चालीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर नौ मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो शाम साढ़े चार से लेकर छह बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी और मर्जी आपकी। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व मीठा पान चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। इस समय यात्रा की अति आधुनिक साधन है, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें आपके ऊपर कोई बंधन नहीं। लेकिन जब आप यात्रा के लिए आज के दिन घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितर देवता का ध्यान करते मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमन है। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों, साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, एक अक्टूबर आपका जन्मदिन, फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। एक अक्टूबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, और अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं करें। मित्रों, साथियों, पहले तो इस समय पितृपक्ष चल रहा है और ये लगातार ये लगातार तेरह अक्टूबर तक रहेगा।
14 अक्टूबर तक रहेगा। लास्ट अमावस्या है 14 अक्टूबर को और अपना आप में बड़ा अद्भुत है। शनिवार है, अमावस्या का दिन है और अपने आप में श्राद्ध पक्ष होने से इस दिन का बड़ा महत्व बढ़ जा, बन जाता है। आप लगातार ये 15 दिन श्रद्धानुसार अपने पितरों का पूजन करें और आप अपनी क्षमता के अनुसार हर रोज गरीब निर्धन व्यक्ति को भोजन और वस्त्र का दान जरूर दें। आज के दिन आप भगवान शिव का रुद्राभिषेक करते हैं ना, कैरियर और कारोबार और नौकरी में संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। प्रत्येक अमावस्या के दिन कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में कहीं भी कष्ट है तो पितरों के नाम से भोजन और वस्त्र का दान दे और भगवान शिव के रुद्राभिषेक के बाद दान दे तो पितर भी प्रसन्न होंगे और परमेश्वर भी प्रसन्न होंगे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। न मना रहे। अब मैं बात करूंगा आपकी राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपकी मेष राशि पर आधारित राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों। सबसे पहले मेष राशि, लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचर करें। समय शुभ और अनुकूल है। कारोबार के प्रति उत्साह बना रहेगा, प्रतिद्वंदी परास्त होंगे, बिगड़ा हुआ काम बनेगा, धन लाभ और सुख का सुख और सहयोग प्राप्त होगा, पारिवारिक जीवन अनुकूल रहेगा, स्वास्थ्य उत्तम और चित्त में प्रसन्नता बनी रहेगी। आप युवा और विद्यार्थी हैं, कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में अपनों के साथ संबंध हो, अच्छे होने की वजह से लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे। शिक्षा में आ रही अनावश्यक बाधा और परेशान से मुक्ति मिलेगी। नए कारोबारी संबंध बनेंगे, कामकाज, कैरियर, नौकरी के लिए आप संतुष्ट रहेंगे और पारिवारिक जीवन भी आपका संतुष्ट रहेगा। क्या करें, किसी भी कार्य में उत्साह और उमंग के साथ काम करें। क्या ना करें, अपनी जिम्मेदारी दूसरों पर न छोड़े। शुभ अंक सात, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम क्राम क्रीम क्रौम श भूमाय नमः। मंगलदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि, द्वादश भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव, केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूल है। नक्षत्र गण इस बात का संकेत दे रही है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय और समाज में मर्यादाओं का पालन करना पड़ेगा। दायरों का उल्लंघन नहीं होना चाहिए और रिश्तों की कदर करेंगे। यदि आपने दायरों का उल्लंघन किया, मर्यादाओं का पालन उल्लंघन किया और मर्यादाओं का पालन नहीं किया और रिश्तों की कदर नहीं की तो अनावश्यक परेशानी, कष्ट और उठापटक का संकेत नजर। गैर कानूनी ढंग से कोई भी कार्य करेंगे तो कानूनी समस्याओं का संकेत ज्यादा है। सरकारी कर्मचारी से कार्य में व्यवधान उत्पन्न होगा, समाज में आलोचना का सामना करना पड़ सकता है, अपनों का असहयोग और मानसिक परेशानी बढ़ेगा, धन का अपव्यय भी है। आज तथाकथित मित्रों से सावधान रहना पड़ेगा युवाओं को। शिक्षा के दृष्टिकोण विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा ही परेशानी का है। लापरवाही नहीं करें। क्या करें, कार्य क्षेत्र पर संयम रखें और परिवार के साथ रहे। क्या ना करें, ऋण आदि का लेन देन ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में 35% लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः। शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव है। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करें, मां लक्ष्मी की कृपा होगी, कारोबार में सफलता मिलेगी, नए कारोबारी संबंध बनेंगे, धन लाभ के अवसर बढ़ेंगे। समय शुभ और लाभ है। व्यवसाय नौकरी में विस्तार का अवसर होगा। चल अचल संपत्ति की प्राप्ति होगी। स्वजनों का सहयोग और सुख बढ़ेगा और आर्थिक संपन्नता से सुख के साधन बढ़ेंगे। मन में प्रसन्नता रहेगी। आप युवा और विद्यार्थी, कैरियर और एजुकेशन में सफलता के साथ साथ परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। नक्षत्र गणना संकेत रही है कि युवा और विद्यार्थी दोनों ही परिश्रम और मेहनत से पीछे नहीं हटेंगे और परिणाम बहुत अनुकूल प्राप्त होंगे। क्या करें? अपनी कार्य क्षमता का प्रयोग करें। क्या ना करें? शास और पराक्रम में कमी नहीं होने दे। शुभ अंक चार, शुभ रंग भूरा। भाग्य आप पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः। बुद्धदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले अद्भुत उपाय। पितरों मित्रों साथियों, उनतीस सितंबर से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हुआ और ये श्राद्ध पक्ष चौदह अक्टूबर तक रहेगा। आप चाहते हैं कि कामकाज, कारोबार, नौकरी में लाभ और सफलता मिले, अपने घर में, अपने घर की दक्षिण दीवार पर अपने पितरों का सिर विग्रह लगाए और हर रोज पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें, शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए और श्वेत पुष्प, सुगंधित श्वेत पुष्प पितृदेवता भ्यो नमः इस मंत्र का जाप करते उनके चरणों में अर्पित करें और आशीर्वाद लें। लगातार ये एक तारीख से चौदह तारीख तक है पूरे, लगातार लगातार गरीब जरूरतमंद लोगों को भोजन अवश्य कराएं अपने पितरों के नाम से। कैरियर और कारोबार में उत्तम अवसर मिलेंगे और हर माह की चतुर्दशी और अमावस्या के दिन ये उपाय आप कर लेते हैं तो आप घर में, आपके घर में सुख शांति रहेगी और परेशानी से मुक्ति मिलेगी। नमन और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय शुभ और अनुकूल है। शत्रु पराजित होगा, शत्रु आपको हानि पहुंचाने में नाकाम रहेगा। धन वृद्धि से मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी, मनचाही वस्तु की प्राप्ति होगी, कार्य क्षेत्र में प्रोत्साहन मिलेगा, पारिवारिक मेलजोल और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए कैरियर, काम, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ आगे बढ़ने का पूरा मौका मिलेगा, अच्छा परफॉर्म करने का मौका मिलेगा और लाभ की प्राप्ति होगी। टेक्निकल क्षेत्र में अच्छा मौका मिलेगा और नौकरी में उन्नति का अवसर मिलेगा। नवीन योजनाओं पर काम करने का मौका भी मिलेगा। क्या करें? नवीन कार्य और नवीन योजनाओं में पारिवारिक रजामंदी बहुत जरूरी है। क्या ना करें, मित्रों से संबंध नहीं बिगाड़े। शुभ अंक दो, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत। कर्क राशि वालों, ओम श्राम श्रीम श्रम स चंद्रमा से नमः। चंद्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना आज उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि, नवम भाव भाग्य स्थान में चंद्रदेव का संचरण और भाग्य स्थान में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण कराएं। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार के हिसाब से नक्षत्र करना पूर्णतः आपके पक्ष में लाभ का संकेत देगी। सफलता मिलेगी, अच्छे अवसर मिलेंगे, योजनाएं फलीभूत होगी, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। कैरियर और कारोबार में उत्तम अवसर के साथ साथ पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा। ऑकल्ट साइंस की ओर झुकाव अच्छा रहेगा, अध्यात्म झुकाव अच्छा रहेगा और ज्योतिष, विज्ञान, इस सब क्षेत्र में उत्तम अवसर के साथ साथ मांगलिक योजना भी आपकी फलीभूत होगी। अपनों का सहयोग प्रोत्साहन मिलेगा और यात्रा बड़ी लाभकारी रहेगी। आप युवा और विद्यार्थी हैं और आप लॉ में हैं, आप मीडिएटरशिप का काम करते हैं, आप फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हैं, आप कथावाचक हैं या आप युवा हैं, अच्छे लाभ के संकेत नजर आए। युवाओं के लिए कामकाज कारोबार में उत्तम अवसर, वर्चस्व बढ़ेगा, सहकर्मियों का साथ मिलेगा, नौकरी की पिछली परेशानी छुटकारा मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगा। क्या करें? कोई भी कार्य संतुलन विचारधारा के साथ करें, संयम और धैर्य से करें। क्या ना करें, अपनों से बैर भाव नहीं रखें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य आपके पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, ओम ह्राम ह्रीम ह्राम श सूर्याय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि, अष्टम भाव में चंद्रदेव और अष्टम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहे हैं। आज आपकी कार्यशैली की वजह से, आपकी भाषा शैली की वजह से, आपकी निर्णयों की वजह से प्रशासन और व्यवस्था के कार्य में रुकावट आएगी। व्यवस्था उथल पुथल हो सकती है, सरकार से हानि हो सकती है, रिश्तों में कटुता आ सकती है और ससुराल पक्ष से प्रतिकूलता का संकेत भी नजर। धन हानि है, चोट लग सकती है, चोट धन की भी हो सकती है, दिल की भी हो सकती है और गाड़ी से भी हो सकती है। प्रयासों के बावजूद भी थोड़ा सा समय प्रतिकूल है, इसलिए धैर्य और संयम से काम करें, सफलता देरी से मिलेगी। धन हानि हो सकती है, परिवार में क्लेश है, इसलिए सावधानी से काम करें। शिक्षा और कैरियर में युवाओं को परेशानी का संकेत है। अपनों से सामंजस्य बिठाना बहुत जरूरी और व्यर्थ के प्रपंच से दूर नहीं रहे तो परेशानी है। क्या करें? धैर्य से काम करें। क्या ना करें, नया कोई निवेश आज नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि, ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः, बुद्धदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नवनन बात करते हैं तुला राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण समय शुभ और अनुकूल है। कामकाज, कारोबार, नौकरी में अनावश्यक बाधा और परेशानियों का निवारण होगा। धन लाभ के मार्ग प्रशस्त होंगे। संतान और परिवार से खुशियां प्राप्त होगी। घूमने फिरने और मनोरंजन के साधनों के साथ आज का दिन अपनों के साथ व्यतीत होगा। वैवाहिक जीवन की परेशानी से मुक्ति मिलेगी। जीवन साथी रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी और वैवाहिक सुख बढ़ेगा। निजी संबंधों में अनुकूलता रहेगी। आप युवा हर विद्यार्थी हैं तो उच्च शिक्षा में अध्ययन युवाओं के लिए समय लाभ, सफलता और खुशी का संकेत। अनावश्यक कठिनाई और परेशानी से मुक्ति मिलेगी। कामकाज, कारोबार में नए निवेश का मौका मिलेगा। धन प्राप्ति के अच्छे अवसर है और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के उत्तम अवसर मिलेंगे। क्या करें? अपनी जिम्मेदारी के प्रति निष्ठावान बने रहे। क्या ना करें, कार्य क्षेत्र में अनावश्यक तनाव ना ले। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। तुला राशि वालों, ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करे समय उत्तम है। कार्य क्षेत्र में आपकी क्षमता बढ़ेगी, मनोरथ सिद्ध होंगे, अर्थव्यवस्था में सुधार होगा, राजनीतिक और सामाजिक कार्यों में सफलता मिलेगी और स्वजनों का सहयोग मिलेगा। युवाओं को सरकारी संस्थाओं में स्कॉलरशिप मिलने की प्रबल संभावना, सरकारी नौकरी में अच्छा लाभ है और परिवार का पूरा साथ मिले, उच्च शिक्षा के परिणाम परिश्रम के अनुकूल प्राप्त होंगे और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। क्या करें?
विचारों में नवीनता और सकारात्मकता रखना बहुत जरूरी है। विचार सुदृढ़ होना चाहिए, सहज होना चाहिए, तब सफलता मिले। क्या ना करें, वाणी व्यवहार से किसी को कष्ट ना पहुंचाए। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल। भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत वृश्चिक राशि वालों। ओम क्राम क्रीम क्राम शब होमाय नमः। मंगलदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं धनुराशि। पंचम भाव में चंद्रदेव और पंचम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। नक्षत्र गणना पूर्णता इस बात का संकेत काम बनेंगे। रुके हुए कार्यों को पूरा होने का पूर्ण संकेत है। परिवार का साथ मिलेगा, समाज में वर्चस्व, सामाजिक सेवाओं का असर मिलेगा। आर्थिक लाभ के लिए जो प्रयास करें उस पर सफलता मिलेगी, लेकिन थोड़ा सा बिजी रहेंगे, थोड़ा सा मेहनत है, थोड़ा सा परिश्रम है, लेकिन व्यर्थ के विवादों से दूर रहना बहुत जरूरी है। संतान और परिवार को ध्यान और ध्यान देना बहुत जरूरी है। धर्म कर्म में रुचि है, अध्यात्म रुझान ठीक है, लेकिन संतुलन बनाना बहुत जरूरी है। आप युवा हैं, मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा अवसर मिलेगा। कैरियर को और एजुकेशन को शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। क्या करें? परिश्रम और संयम से काम करें। क्या ना करें, आवश्यकता के अधिक आज खरीदारी ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपकी साठ परसेंट लाभ का संकेत धनराशि। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। न बना रहे। बात करते हैं मकर राशि के लिए, उससे पहले आज का सुंदर उपाय। मित्रों साथियों, कुछ मित्रों ने कहा साहब पितरों को कैसे प्रसन्न करें। मित्रों, त्रयोदशी, चतुर्दशी और अमावस्या, ये तीन दिन विशेषकर पितरों के होते हैं। कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, चतुर्दशी और अमावस्या। गाय के उपले, जो हमारी भारतीय नस्ल की गाय उसके उपले, कंडे जिसको बोलते हैं, उपले में अग्नि प्रज्वलित करें और गाय के शुद्ध घी में गुड़ मिलाकर ओम पितृदेवता भ्यो नमः इस मंत्र का जाप करते हुए आहुति दे। ज्यादा नहीं, श्रद्धा अनुसार 108 आहुति दे। लगातार तीन दिन हर महीने साल भर करके देखिएगा। कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी से कोई भी परेशानियों से छुटकारा। और हर अमावस्या के दिन सूर्य उदय से पूर्व और सूर्यास्त के बाद मिट्टी के मिट्टी के दीपक में गूगल धूप करके पूरे घर में धूना दे दे। और कपूर का दीपक जलाना भी अति उपाय लाभ का संकेत दे रहा है। ये उपाय करना भी आपके लिए लाभकारी रहेगा। न माना रहे। और बात करते हैं मकर राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण, समय की प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत। आज कार्य व्यवसाय में बाधा उत्पन्न होगी। नौकरी वालों के लिए समय बहुत सावधानी का है। वाणी पर संयम रखें, कार्यस्थल पर राजनीतिक जोड़ तोड़ से दूर रहे और बैक बाइटिंग से बचे। मानसिक परेशानी है, अधिकारी वर्ग का विवाद झेलना पड़ सकता है, धन संबंधी समस्या उत्पन्न हो सकती है और स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। क्योंकि आज आपके चारों ओर कुटिल मित्रों का जमावड़ा है।
मित्र मंडली आपको नुकसान पहुंचा सकती, इसलिए तथाकथित मित्र मंडली से सावधान रहे और अपने बड़ों का सलाह मानकर आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या करें? स्वजनों के सहयोग से कार्य करें। क्या ना करें? व्यर्थ के क्रोध को अपने ऊपर हावी ना होने दें। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे। भाग्य आप पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत मकर राशि। ओम प्राम प्रीम प्रम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं कुंभ राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव, केतु देव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण समय उत्तम है। भाई बंधु और मित्रों का सुख और सहयोग बना रहेगा। मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी, धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। अधिकारी वर्ग आपके पक्ष में और कार्यक्षेत्र की स्थिति उत्तम रहेगी। आपके अधिकारों में वृद्धि होगी। युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा उत्तम है। कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा। नौकरी संबंधी परेशानी से मुक्ति मिली, नौकरी में उन्नति का अवसर मिली, आर्थिक पक्ष होगा और शिक्षकों और आपके बीच में अच्छा तालमेल लेने से विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन ठीक रहेगा। क्या करें? नवीन कार्य और नवीन प्रस्ताव सकारात्मक सोच के साथ स्वीकार करें। क्या ना करें? गैर कानूनी कार्य नहीं करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग सलेटी। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं मीन राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव का संचरण और दूसरे भाव में चंद्रदेव, केतु देव, शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करा। पारिवारिक समन्वय बहुत है, परिवार का साथ मिलेगा और पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। कामकाज, कारोबार, नौकरी में समाज और कुटुंब का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा, समस्याओं से छुटकारा मिलेगा और मन प्रसन्न रहेगा। गृहस्थ में सामंजस्य रहने से पारिवारिक वातावरण खुशियों से भरा रहेगा और व्यवसायिक यात्राओं से लाभ भी मिलेगा। लेकिन यात्रा में सावधानी अपेक्षित। आय और व्यय को संतुलन बना के चले तो बेहतर रहेगा। आप विद्यार्थी हैं, कैरियर और एजुकेशन में कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम, संघर्ष करना, युवा और विद्यार्थी और कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। और विशेष रूप से जो प्रशासनिक अफसर है, सेंट्रल गवर्नमेंट में है, पुरातत्व विभाग में है, एचआर से संबंधित है या पत्रकारिता के क्षेत्र में है, उन्हें आज विशेष सावधानी से काम करना पड़ेगा। क्या करें? बहुत जरूरी है आज भाषा शैली उत्तम रहे आपकी। क्या ना करें? परिश्रम और लगन से जीने चुराए। शुभ नौ, शुभ हरा। भाग्य आपके पास साठ परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः, बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। न बना। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। मित्रों साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आंकलन मेरा था और मेरे से कोई गलती और भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।